लट्टिउं को उठा करने के जाते हैं वोर उनको मुसल्मान करते हैं ये अकलतों की बेटिव को पड़ाना भी ऐसे समझे एक गुना समझा जाता है जो नोकरियां होती है, वह में का मिलती है जो सहुलत है, खास कर पानी की, बिजली की और सहत की, वो बिल्कुल न होने के बराबर है मैं उमर करता रियाशी हूँ, यहां पर जो सहुलत है, खास कर पानी की, बिजली की और सहत की वो बिल्कुल ना होने के बराबर है कहीं कहीं पर हमने देखा है तो जहां पर एम्बॉलनस की वो अतनी सहुलत नहीं है अगर कोई पेशेंट एमर्जनसी में कहीं जाना पड़ता है तो उसको अपने पैसे पर तेल डलाना पड़ता है या फिर वो प्राविट जो टेक्सी है या पराइट एम्रेश से वो करनेना से ब clutter आपनता है तो यहां पर ज年नली पानिक भी बहुत इश्यू बहुत बोहां है उसका ठीडियेस जो है वो घीडियेस बहुत रेसें उसके हवाले से बहुत सारी घो बीमारियां हो रह रही है तर हमारा उम्हारा हम भीर कम्योटी के अध्रबदे हैं और हमार पास इसदर कोई जो स्वेकर एकानूर के साथ कोई अम्हार बस सहुलत नहीं नहीं कानी की ए नहीं रास्ते की ए नहीं पानी जो पिता हो भी शेया नलके कड़वा पीते हैं अजलेक जलेक बोड़ा जना ना शास्ता अनन करना कई जिएयों, तेल उत्रह दो शाय है सस्ती नतीदेज दो पज़े क्मिके जब हुआ को भी जलेक्ट मांगि लगी बैजिया वह ज़े आने किराया भाड़ा हर शाय पाहि लगी पेहिएज यह थेकर अजलेकर सस्ता ही तो को उस पर कोई भी अमल नहीं हो रहा है अकलियत की हवाले से हमारे से बहुत मसाइले पैदा होते हैं नाबालत लड़क्यों को उठा के जाते हैं और उनको मुस्लमान कर देते हैं अगर कोई किसी से वो पसंद करती है अगर वो जाती है तो उनको हल यही है वो कोड में पैश करें कोड में पैश करने के बजाए वो खुद ही जो को मुस्लमान कर लेते हैं नाबालत बच्चीों को सुनेरी खवाब दिखा कर और उनको अगवा किया जाता है और कहीं एक जगह पे उनको दस दिन, बीस दिन, माह, दो माह, रोक के उनको माइड वाइश करके उनको कोड में पेश किया जाता है मेरी एक मुटबाना एक गुजारिश है हकूमत पाकिस्तान से कि जो कानून है उसको अमल में लाया जाए और उसी पर ही जो कानून है उसी कानून तहती काम होना चाहिए यहां पर अकलितों की बेटियों को पढ़ाना भी ऐसे समझे एक गुना समझा जाता है अभी मैं रिसेंटी एक विजिट पर गई थी तो वहां पर मैंने बोला कि आपकी बेटियां पढ़ती है केती है नहीं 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 भाई पढ़ाना तो दूर की बाते हमारी अकलितों की जो लड़कियां है वो कच्रा फेंगने भी बाहर नहीं जाती है हम जब तक इसकी शाद इता हिए पंधिनीड लड़के हैं पर लोसी पर पकड़ती रुह थ्यांटनल जुनिट्रियों पर यहां पर जो हिंदु लड़के यहां पाकिसान जो सिंद इताफल निकलते नियां चैसवार से 500 भाप फणिनव केशने जきます पढ़के और अपनी मेनत अपने सेल्फ फिनांस पे जाते हैं और वो पढ़ रहे हैं उन्हों को अगर यही पांच पस्टन जो नोकरी मेरेड़ पे मिल जाया हमें तो हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है जो निमाएंदे मायनोर्टी के नाम पे जो सीटे लेकर बेठे हैं वो अकले तुम को शेडूल कास्ट को इनसानी नहीं समयते हैं वो केटें यह तो मखलूक ही नहीं हैं हमारे साー नहीं खाओ हमारे पास नहीं बेठो हमारे बरतन में क्यों खाया यह जब तक यह सिस्टम भी एक मेरे खिवाल से यह एक बिहानक है सिस्टमय इस पर्ट पार्टी नावाद गाही से अाये तर शिट आए तो के भी जो आते हैं हूं यम्मेशल करें हम अमिज्जा को आपके वोत नहीं मिला है कि में पार्टी की नमान स्केता जाते हैं और पांच एकॉ। किО हमारी यह उत्याध्य कंख्या कि वोत लेकि जाते हैं पांच साल के बाद फिर नजर आते हैं बीज में कोई भी वो अगर हम कहीं पर जाते हैं तो वही बोलते हैं कि बाई साब आज नहीं है साब यहां गया हुआ है या वहां गया हुआ है तो कोई भी वो रहबरी हमारी नहीं होती हमार बस पांच साल में एक दपर वॉंट आते तब हमारे पास आते हमको बस कहते हैं भाई हमको वॉंट दो हम तुम्हारे हैर क्वाइश पूरी करेंगे और पांच साल होगे तकरिबन हम वॉंट रहे हमारे कोई भी एक काम छोटा का आप गजो जोब्रe कन्वर्जन किया जाता है तो यह रोकना चाहिए इसका बढ़भी पास होना चाहिए तो जब तक । उनको वालिगा होती। अपन मजब्स तक्तिल नहीं कर सकती। हम कहेंगे कि यहां पर जैसे कि पानी का बड़ा मसला है तो वो उनको हल करना चाहिए हूँ इधर ज्याति लोग जो हैं उनको रोड का भी मसला है उनकी सेफ्टी का भी मसला है यह चीज़ें हैं जो अमर पास हैं उनके अमल नहीं है लोग।